यह है jabalia refugee camp. 31 अक्टूबर को Israel ने यहां 6 मेड इन अमेरिका बॉम्ब्स गिराए। रिपोर्ट्स के हिसाब से हर बॉम्ब की विस्फोटक क्षमता एक टन टीएनटी के बराबर थी। पूरा का पूरा रेफ्यूजी कैंप अब निस्तो नाबूद हो चुका है। 400 से ज्यादा जानें भी जा चुकी हैं और अभी भी बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बेकसूर फिलिस्तीनी मलबे के नीचे दबे हुए हैं। इस बार Israel ने डिनाई करने की कोशिश भी नहीं की, बोला हां भाई हमने ही बम गिराया था क्योंकि हम हमास के एक टेररिस्ट को अटैक करने की कोशिश कर रहे थे, उसे मारने की कोशिश कर रहे थे। Gaza में अब जो हो रहा है वो हमारे जीवन काल का शायद सबसे बड़ा नरसंहार चल रहा है हमारे आंखों के सामने। हमास के आतंकी हमले के बाद Israel को हक था, बिल्कुल था कि भाई वो एक बदला ले, हमास को खत्म करने की कोशिश करे, लेकिन अब ये बदले की भावना एक जेनोसाइड का रूप ले चुकी है। एस्टिमेट्स के हिसाब से इस खूंखार अटैक से पहले जो अभी हुआ, Israel ने ऑलरेडी हिरोशिमा बॉम्ब जितनी विस्फोटक क्वांटिटी Gaza पर वो गिरा चुकी थी। और अभी हम पिछले कुछ तीन चार दिनों की बात नहीं कर रहे हैं, बमबारी की बात नहीं कर रहे हैं, जब बमबारी अभी चरम सीमा पर पहुंच रही है। 28 अक्टूबर की रात को Israel ने Gaza में कंप्लीट शटडाउन कर डाला। इंटरनेट, इलेक्ट्रिसिटी, मोबाइल कवरेज और रेडियो तक को भी बंद करवा दिया गया, जिससे फिलिस्तीनियों का कत्लेआम हो सके और कोई मीडिया कवरेज उनको ना मिल सके। अंधाधुंध बमबारी चल रही है। Israel ने ग्राउंड इन्वेजन भी शुरू कर दिया है मल्टीपल फ्रंट्स पर, और अभी कुछ ज्यादा क्लैरिटी देने की कोशिश नहीं कर रही है Israel, लेकिन इजरायली फोर्सेस Gaza पट्टी के अंदर जाकर घुस घुस के हैवी फाइटिंग कर रही है, हैवी फायरिंग कर रही है। उधर ये जो वॉर है ये कैसे एक्सपैंड हो सकता है, इसकी चेतावनी हमने DESHBHAKT पर भी पहले देने की कोशिश की थी। और अब खबर आ रही है कि yemen की हाउदी रेजिस्टेंस ग्रुप ने Israel पर वॉर डिक्लेयर कर दिया है। देखिए, अब इस पर मीम बना सकते हो क्योंकि yemen को डिक्लेयर करने से कुछ होता नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो बहुत दूर है। लेकिन फैक्ट is कि क्या और मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज इसमें घुसेंगी, इस वॉर को एक्सपैंड कर देंगी। और कुछ रॉकेट्स अभी Israel की तरफ उन्होंने फायर भी किए हैं yemen की तरफ से। और अभी सब देख रहे हैं कि हिजबुल्लाह ग्रुप का रिएक्शन क्या होने वाला है आने वाले कुछ दिनों में, उसके अकॉर्डिंग फिर सिचुएशन और भी खराब हो सकती है। मीनवाइल UN जनरल असेंबली में वोट हुआ कि एक इमीडिएट सीज फायर किया जाए। काफी सारे वेस्टर्न डेमोक्रेसीज ने इस सीज फायर के खिलाफ वोट किया UN में, और विश्वगुरु इंडिया ने भी एक जमाने में जिसे एक पीस बिल्डिंग कैपेसिटी से जाना जाता था, एक पीस बिल्डिंग नेशन जाना जाता था, उसने भी ह्यूमैनिटेरियन ceasefire से अब्सटेन किया। अब इसके बहुत सारे डिप्लोमेटिक रीजंस हैं, बट द फैक्ट is कि हमने अब्सटेन किया, जबकि हमारे सारे आस पड़ोस नेबर्स ने इस पागलपन को रोकने के पक्ष में वोट किया था। उधर विकीलीक्स ने 30 अक्टूबर को Israel मिनिस्ट्री ऑफ इंटेलिजेंस का एक डॉक्यूमेंट लीक कर दिया, जिसमें मिनिस्ट्री Israel सरकार को रेकमेंड कर रही है कि गाजा से सारे फिलिस्तीनियों को बेदखल कर दिया जाए, उनको इजिप्ट के सिनाई रीजन में फेंक दिया जाए। और वैसे ये इसमें लीक की कोई जरूरत नहीं है, जो Israel का कॉलोनियल जो प्लान है, जो लॉन्ग टर्म प्लान है, वो काफी ऑब्वियस ही है। 1947 और 2023 का अगर आप मैप देखेंगे तो ये बात साफ हो जाता है कि ये बेदखल करने का जो सिलसिला है, जो प्रक्रिया है, वो चली जा रही है। UN के जनरल सेक्रेटरी ने भी साफ-साफ कह दिया कि हमास का यह अटैक अपने आप तो नहीं उत्पन्न हुआ है, अरे इसके पीछे भी एक इतिहास है। उन्होंने कहा कि Israel कब्जे के चलते फिलिस्तीनियों का छप्पन साल से दम घुट रहा था। फिलिस्तीनियों ने देखा कि उनके जमीन को कैसे सेटलमेंट्स के द्वारा खाया जा रहा है, फिलिस्तीनियों पर अत्याचार होते ही जा रहा है, उनकी इकोनॉमी का गला घोट दिया गया है, उनके घर तोड़ दिए गए हैं और उनको बेदखल कर दिया गया है। अब इतना भी सच नहीं बोलना था, यानी हमास का हमला दशकों से चलते आ रहे इजरायली हिंसा के रिस्पॉन्स में था। UN जनरल सेक्रेटरी के इस बयान से Israel तिलमिला उठी और सरकार ने, इजरायली सरकार ने कह दिया कि अब हम UN ऑफिशियल्स को इजरायली वीजा ही देना बंद कर देंगे। उधर हमास के स्पोक्सपर्सन ने भी बयान दिया कि 85% हमास के फाइटर्स हैं वो बच्चे हैं जिनके मां-बाप को Israel के एयर स्ट्राइक्स ने पहले ही मार दिया था। उन्हीं अनाथ बच्चों ने फिर बड़े होकर हथियार उठाना सीखा। अगर ये बात सच है, कुछ डिग्री तक भी ये बात सच है, तो सोचिए कितने अनाथ बच्चे हैं और कितने अनाथ बच्चे अब हथियार उठाने वाले हैं आने वाले सालों में। हमास को वेस्टर्न पावर्स ने टेरर ग्रुप तो डेजिग्नेट कर दिया, पर यही Israel के खिलाफ चूं तक नहीं निकलती है इनकी, जबकि साफ हो चुका है कि Israel फिलिस्तीनियों के साथ वही कांड कर रही है जो हिटलर ने यहूदियों के साथ किया था इतने सालों पहले। उल्टा Israel को वेस्टर्न देश पैसा और हथियार सप्लाई कर रहे हैं और अब तो Israel के एम्बेसडर इंडिया को भी कह रहे हैं कि भैया देखो जल्दी जल्दी हमास को एक टेरर ऑर्गेनाइज डिक्लेयर कर दो, माने हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए वो Israel अब हमें बताएगा। याद रखिए, इंडिया की ऑफिशियल तौर से रणनीति काफी न्यूट्रल रही है, ना ही हमने हमास को कभी टेररिस्ट ग्रुप बुलाया है और ना ही, और by the way even Narendra Modi सरकार ने भी यह बात साफ कर दी कि आज तक इंडिया टू स्टेट सोल्यूशन चाहता है, यानी फिलिस्तीनियों के लिए उनका देश, इजरायलियों के लिए उनका अपना देश। लेकिन अपना देश तो दूर की बात है, अभी तो लोग अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे हैं।
अरे मौत का आंकड़ा दस हजार के आसपास पहुंच चुका है और ये रुकने का नाम नहीं ले रही है। तो DESHBHAKT पर आज सवाल ये उठता है कि ये मौत का मंजर कब तक चलेगा? ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये जो UN है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है, ये कब तक मौन व्रत धारण करके बैठी रहेंगी, कुछ कर नहीं पाएंगी? ये जो वेस्टर्न देश अपने आप को डेमोक्रेसी जो बुलाते हैं, वो क्या कर रहे हैं, इसको रोक क्यों नहीं पा रहे हैं और मीडिया का क्या रोल है? क्या ये नरसंहार को और हवा दे रही है? जानते हैं।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
जब united nations में यूएस एम्बेसडर अपनी भाषणबाजी कर रहे थे, उसी टाइम पर Israel Gaza पर मेड इन यूएस बॉम्ब गिरा रहा था। Protection of civilians and upholding legal and humanitarian obligations का resolution पास तो हो गया, भारी मेजॉरिटी से पास हो गया, क्योंकि वेस्ट की डेमोक्रेसीज को छोड़कर बाकी पूरी दुनिया फिलिस्तीन के साथ है, उनके दर्द के साथ है, हमास के साथ नहीं, फिलिस्तीन के साथ है। इन दोनों के बीच में फर्क को समझना काफी जरूरी है, नहीं तो कोई पॉइंट नहीं है विचार विमर्श करने का और डिबेट करने का। लेकिन इससे कुछ नहीं बदलेगा, ये resolution से कुछ नहीं होगा। UN, Human Rights Watch, Amnesty International और दूसरे बड़े-बड़े इंटरनेशनल ग्रुप्स ये सब रिपोर्ट दे चुके हैं, प्रूफ दिखा चुके हैं कि कैसे Israel एक अपार्थाइड स्टेट है, ह्यूमन राइट वायलेशंस कैसे होते हैं, वॉर क्राइम्स कैसे हो रहे हैं और जमीनी कब्जा कैसे चल रहा है। मगर Israel ये सारे काम कंटिन्यू कर रहा है। कभी एक्सक्यूज हमास का होता है, कभी बाइबल का होता है। पिछले कुछ हफ्तों की बात देख लीजिए, Israel ने मेडिकल पर्सनेल्स और हॉस्पिटल्स तक को टारगेट किया है। अल-हेल का किस्सा आप जानते ही हैं। कल टर्की फिलिस्तीनी फ्रेंडशिप हॉस्पिटल पे Israel ने बॉम्ब गिराया और अल कुद्स हॉस्पिटल, जिसमें टोटल बारह हजार लोग कहा जाता है मौजूद हैं, उनकी अथॉरिटीज को अब कहा जा रहा है कि आप भी अस्पताल खाली कीजिए, यहां पर हम बम गिराएंगे क्योंकि यहीं से हमास ऑपरेट करती है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन अल कुद्स को रीसप्लाई भी नहीं कर पा रही है क्योंकि हॉस्पिटल के चारों तरफ Israel बमबारी कर रही है। वही वजह है हमास वाला। इन हॉस्पिटल्स को इवैक्यूएट करा भी नहीं जा सकता है, काफी मुश्किल है। बहुत सारे पेशेंट्स हैं, क्रिटिकल लाइफ सपोर्ट पर हैं, कई गर्भवती महिलाएं हैं, प्रीमेच्योर बेबीज हैं। UN coordination of humanitarian affairs के एक ऑफिशियल ने कहा कि फ्यूल की खत्म हो जाने के वजह से सारे डायलिसिस के पेशेंट्स और प्रीमेच्योर बेबीज की जिंदगी अब खतरे में है। नौ हजार से ज्यादा कहा जाता है कि यहां कैंसर पेशेंट्स की ट्रीटमेंट भी चलती रहती है और ये लोग इंसान हैं। Gaza कोई बंजर इलाका नहीं है, यहां बीस लाख लोग रहते हैं। बाजार है, स्कूल्स हैं, अस्पताल है, मस्जिद है, चर्च है, एक पूरा सिविलाइजेशन है, एक सभ्यता है जिसको Israel अभी साफ कर रहा है। यूनिसेफ के हिसाब से रोज 400 फिलिस्तीनी बच्चों की मौत हो रही है। हाँ भाई, हमास की गलती है। ह्यूमन राइट्स वॉच ने कंफर्म किया है कि Israel ने व्हाइट फॉस्फोरस का इस्तेमाल किया है, इलीगल केमिकल वेपन है जिससे आने वाली पीढ़ियों में जेनेटिक डिफेक्ट्स तक हो सकती हैं। Israel ने दर्जनों जर्नलिस्ट को मार गिराया है, उनकी फैमिलीज को चुन चुन कर अटैक किया है। सिर्फ गाजा में ही नहीं, वेस्ट बैंक में भी नाउ अत्याचार का जो सिलसिला है अब वो और भी चरम सीमा पर पहुंच रहा है। वेस्ट बैंक में बाय द वे कोई हमास नहीं है, लेकिन वहां भी रेफ्यूजी कैंप में बमबारी हुई है, रेड्स हुए हैं, बुलडोजर चले हैं, कुछ लोगों की जान भी गई है। वेस्ट बैंक में कई फिलिस्तीनियों को Israel बेघर कर रहा है, डिटेन कर रहा है। रिपोर्ट्स है कि Israel ने फिलिस्तीनियों को डिटेन करके टॉर्चर भी किया है। ऊपर से Israel ने पैलेस्टीनियन अथॉरिटी, जो कि वेस्ट बैंक में सरकार की तरह ऑपरेट करती है, उनका पूरा का पूरा टैक्स का पैसा फ्रीज कर दिया है, तो वहां के लोगों को कोई उनका वेलफेयर भी नहीं हो सकता है, उनकी कोई भलाई भी नहीं हो सकती है। उसी के साथ साथ Israel लेबनान पे, सीरिया पे अपनी एयर रेड्स कंटिन्यू कर रहा है। Israel ने यह सब काम दिन दहाड़े सबको बताकर सबके सामने किया है, इसकी कवरेज भी मौजूद है। ट्विटर खोल लो, आए दिन आपको विजुअल भी दिखेंगे। पर अब शायद जो बर्बरता होने वाली है वो अंधकार में होगी। Israel की ब्लैकआउट स्ट्रैटेजी के चलते अब फिलिस्तीनी अपनी मौत की कहानी दुनिया को बता भी नहीं पाएंगे, क्योंकि सारे के सारे जो ऑप्शंस हैं, कम्युनिकेशन रूट्स हैं, उनको बंद करने की चेष्टा चल रही है। पीने के लिए साफ पानी नहीं है, दवाई खत्म हो रही है, बीमारियां फैल रही हैं, सैकड़ों बच्चे मलबे के नीचे दब रहे हैं। मौत का आंकड़ा एक्सपोनेंशियली बढ़ने ही वाला है, क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी कुछ कर नहीं पा रही है। इजिप्ट के कुछ शहर जो कि गाजा के करीब 40 मील दूर है, वहां के लोग 28 अक्टूबर की रात को फोटो अपलोड करके दुनिया को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि गाजा देखो कैसे जल रहा है। वैसे दिख तो पूरी दुनिया को भी रहा है, आंखें बंद कर लिए तो दूसरी बात है। सिक्योरिटी काउंसिल में जब रशिया रेजोल्यूशन लाई कि गाजा में एक इमीडिएट ह्यूमैनिटेरियन सीज फायर होनी चाहिए, तो ग्लोबल डेमोक्रेसी के सरपंच और उप सरपंच यूएस और यूके ने रेजोल्यूशन को वीटो किया। यूएस ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, हम ज्यादा से ज्यादा एक ह्यूमैनिटेरियन पॉज अलाउ कर सकते हैं, यानी कि एक दिन बम गिराओ, दूसरे दिन फिलिस्तीनियों को लाशें उठाने दो, तीसरे दिन फिर से बम गिराओ, चौथे दिन फिर से लाश उठाओ। 31 अक्टूबर को सिक्योरिटी काउंसिल से मुखातिब होने के बाद पैलेस्टीनियन एनवॉय ने पूछा, how many days will you wait to say enough? और कितने दिन फिलिस्तीनी मरते रहेंगे उसके बाद आप बोलोगे अब बस हो गया।
अब बस ये दिन कब आएगा पता नहीं, क्योंकि इसके बीच में जो UN सेक्रेटरी जनरल हैं वो खुद ही लग रहा है इतने बेबस हैं, ट्वीट पे ट्वीट किए जा रहे हैं कि अरे ये बर्बादी रोको, अरे ये नरसंहार रोको, अरे ये जो हो रहा है वो गलत हो रहा है। ये जो महान यूनाइटेड नेशन है, दुनिया भर के जो इसमें देश बैठे हुए हैं, अल्टीमेटली उनके सेक्रेटरी जनरल क्या कर रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं। ये है असलियत आज यूनाइटेड नेशंस की। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट आईसीसी ने कहा है कि वो गाजा पर नजर रखे हुए हैं, नजर एक्टिवली इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। ये सब 20 दिन बाद ऐसा बयान आ रहा है कि इस तरीके का एक्टिव रिस्पॉन्स हो रहा है, किस तरीके का इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, वो साफ-साफ दिख रहा है। UN, आईसीसी, दूसरी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की नाकामी से सबका सबसे बड़ा रीजन ऑब्वियसली ये वेस्टर्न डेमोक्रेसीज ही हैं, खासकर कि यूएस। Israel के एट्रोसिटीज को सपोर्ट किया जा रहा है। व्हाइट हाउस स्पोक्सपर्सन कह चुके हैं कि Israel के पास कोई भी रेड लाइन नहीं है, जो करना है कर लो, हमारे पास से ब्लैंक चेक है, लिटरली पैसे का भी, मिसाइल का भी, और तुम्हें ना रोकने का भी। और ये तस्वीर देखिए, साल है 2003, ये इराक की राजधानी बगदाद है। ये बॉम्ब्स यूएस ने स्वयं गिराए थे। और ये तस्वीर देखिए 2023 की, शहर है गाजा, यहां बॉम्ब्स मेड इन यूएस हैं मगर Israel ने गिराए हैं। क्या बगदाद को जलाने के लिए आज तक कोई भी अमेरिकन जनरल या कोई भी अमेरिकन पॉलिटिशियन को सजा हुई है? सजा दूर की बात है, कभी किसी को कटघरे में खड़ा किया गया है कि भाई वो बताओ, वो जो डब्ल्यूएमडी था, वो जो केमिकल वेपन था, वो जो न्यूक्लियर प्रोग्राम बम बनने की कोशिश हो रही थी, वो कहां है? लोग तो बहुत सारे मरे, लेकिन वो डब्ल्यूएमडी तो कभी ना मिला। अमेरिकन इजरायली लव अफेयर की कहानी काफी इंटरेस्टिंग है। पहले ओपन कॉलोनिज्म था, उसके बाद यूएस लेड डेमोक्रेसीज के बिजनेस, ट्रेड, ऑयल और मिलिट्री इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की बात है। अरे साम्राज्यवाद आज भी जिंदा है और शायद आज गाजा को देखकर लोगों की आंखें भी खुल रही हैं कि किस तरीके से यह पॉलिटिक्स चलता है। आज के डेट तक यूएस ने 120 बिलियन डॉलर वो दे चुका है Israel को मिलिट्री एड में। यह पैसा by the way US tax से आता है, जो यूएस का आम वर्किंग नागरिक, मिडिल क्लास आदमी मेहनत से भरता है। अब बड़े-बड़े पूंजीपति टैक्स थोड़ी ना भरते हैं। Israel ये पैसा लेकर यूएस के ही बड़े-बड़े पूंजीपतियों से लेटेस्ट हथियार खरीदता है। Israel का 92% वेपन इंपोर्ट यूएस से होता है। फिर Israel F thirty five planes उड़ाकर गाजा के बच्चों पर, रेफ्यूजीज पर, हॉस्पिटल पर और जर्नलिस्ट पर मेड इन यूएस बॉम्ब गिराता है।
यानी पैसा गया आम आदमी के जेब से, लेकिन आया मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स और उनके पूंजीपतियों के पास, और Israel ने बेकसूर फिलिस्तीनियों के ऊपर धमाधम बम गिराए। इसको कहते हैं वॉर का बिजनेस। यूएस में, यूके में, फ्रांस में सप्रेशन के बावजूद बहुत बड़े-बड़े लेकिन अब प्रोटेस्ट हो रहे हैं। सिर्फ सीज फायर की मांग हो रही है, ऐसा नहीं है कि भैया Israel को बाहर निकाल दो या कोई और नया देश बना दो। सिर्फ इतनी मांग करने की कोशिश हो रही है कि अब कम से कम एक सीज फायर कर दो। और लोग ये कह रहे हैं कि हमें यह मंजूर नहीं है कि हमारे टैक्स के पैसों से फिलिस्तीनियों को मारा जा रहा है, हमारे से बिना पूछे हमारी सरकार इस चीज को, इस जेनोसाइड को सपोर्ट कर रही है। पर शायद प्रोटेस्ट का खास असर ना पड़े। 2003 में इराक, 2023 में गाजा, 2043 में कोई और देश हो जाएगा। एक जमाने में बात सुएज कैनाल की हुआ करती थी, आज ईरान को कंटेन करने की बात होती है, यूक्रेन को प्रोटेक्ट करने की बात होती है, अपने ऑयल और अपने बिजनेस को प्रोटेक्ट करने की बात होती है। कोई ना कोई जियोपॉलिटिकल फ्लैश पॉइंट मिल जाएगा और ये देश खूब पैसा कमाएंगे और इनोसेंट लोग मरेंगे। और इसके बीच में एक और चीज जो साफ हो चुकी है, वेस्टर्न मीडिया का रोल। इसमें बिग मनी कितना बुरी तरीके से घुस चुका है। कोई भी मैसेकर, जेनोसाइड बिना प्रोपेगेंडा और परसेप्शन बिल्डिंग के बिना नहीं हो सकता है। और यह साफ दिखता है, बड़े-बड़े इंटरनेशनल मीडिया चैनल्स पर यह साफ दिख रहा है कि, कि पिछले कुछ हफ्तों से बार-बार अनवेरीफाइड फेक न्यूज चलाया जाता है, जैसे कि 40 बच्चों का सर कलम करना, उनको ओवन में डाल देना। Israel के सरकारी सोर्सेज भी जो मिस इंफॉर्मेशन चलाना चाहते हैं उसको वेस्टर्न मीडिया लैप अप करती है, कॉल आउट नहीं करती है। उल्टा वेस्टर्न मीडिया ने फिलिस्तीनी पर्सपेक्टिव को जगह तक नहीं दी है। पूरा coverage from Israel, for Israel, for the West. किसी फिलिस्तीनी एक्सपर्ट को बुलाया तो बस ये पूछ लिया कि भाई पहले बताओ कि तुम हमास की निंदा करते हो या नहीं। अरे भैया ठीक है, निंदा करते हैं, लेकिन बार-बार यही याद दिलाया जाता है कि अमेरिका के हिसाब से हमास टेरर ऑर्गेनाइजेशन है, टेररिस्ट है। Israel के दशकों से चलते हुए वायलेंस का कोई जिक्र नहीं है, वो टेररिज्म नहीं है। फिलिस्तीनी करे तो टेररिज्म, Israel करे तो सेल्फ डिफेंस। टू मच फकीरी। कई जर्नलिस्ट्स जिन्होंने इस बायस्ड कवरेज के खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश की, उनको नौकरी से बाहर निकाल दिया गया। यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स, लॉयर्स, स्टूडेंट्स, जो कोई भी या कंपनी में कोई काम करने वाला बंदा जिसने भी फिलिस्तीन के इशू को उठाने की कोशिश की, Israel के हिपोक्रेसी को दिखाने की कोशिश की, उसकी गई नौकरी।
टेक जायंट्स ने कई फिलिस्तीनी पेजेस को रिस्ट्रिक्ट करके रखा है, सेंसर करके रखा है, शैडो बैन करके रखा है। शायद DESHBHAKT के वीडियोस के साथ भी पिछले कुछ हफ्तों से ऐसा हो रहा है। कोई बात नहीं, हमें तो आदत सी पड़ गई है। लेकिन एक चीज साफ हो चुकी है कि फिलिस्तीनियों ने हार नहीं मानी है। उन्होंने तय कर लिया है कि मरते दम तक ही सही, लेकिन वो अपनी आवाज उठाते रहेंगे, दुनिया को बताते रहेंगे कि उनके साथ क्या हो रहा है। और दुनिया के अलग-अलग शहरों में लाखों लोग अब फिलिस्तीनियों के पक्ष में सड़क पर उतर भी रहे हैं, अपनी-अपनी सरकारों पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम, कम से कम एक सीज फायर तो करा दो। कई सारे जूइश ऑर्गेनाइजेशंस भी सिट इन प्रोटेस्ट कर रहे हैं, सीज फायर की मांग कर रहे हैं, फिलिस्तीनियों के हक में बोल रहे हैं। भारत सरकार ने गाजा को एड भेजने का भी जो फैसला किया है काफी काबिले तारीफ स्टेप है। पर अब टाइम आ गया है कि भारत सरकार इस कॉन्फ्लिक्ट पर एक प्रिंसिपल्ड स्टांस ले, एक इमीडिएट सीज फायर की बात करे। इस बात पर ना हम घुसे कि हमास टेरर ग्रुप है नहीं है, है हमास ने जो किया वो गलत है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि आप एक जेनोसाइड को अलाउ करो और मंजर भी देखते रहो सा, सा, साइड में बैठकर। साउथ अफ्रीका में भी अपार्थाइड गवर्नमेंट के खिलाफ इंडिया ने एक स्टांस लिया था, एक प्रिंसिपल स्टांस लिया था। आज वही एक प्रिंसिपल की जरूरत है। ऐसे में मीडिया का भी कर्तव्य बनता है कि वो बिना डरे गाजा के बारे में भी बात करे। इसीलिए हमने इस वीडियो में जेनोसाइड वर्ड बार-बार इस्तेमाल किया है। मालूम है डिमोनेटाइज होगा, सप्रेस हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हालांकि हम जानते हैं कि शायद यूट्यूब ये वीडियो रिस्ट्रिक्ट कर दे, हम ये इसलिए वीडियो बना रहे हैं क्योंकि जब जेनोसाइड की हालत लगती है तो फिर जेनोसाइड का शब्द बोलना पड़ेगा, उसके बारे में बात करनी पड़ेगी। तो आप भी प्लीज इस वीडियो को इग्नोर मत करिए, थोड़ा कमेंट कर दीजिए, थोड़ा शेयर कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों को बोलिए इस चीज को इग्नोर करने से सॉल्व नहीं होगा, थोड़ा सा आवाज उठाना जरूरी है। गाजा में जेनोसाइड देखकर निराश होने से ज्यादा जरूरी अभी यह है कि हम वर्ल्ड में डेमोक्रेसीज जो हैं, ग्लोबल डेमोक्रेसीज, उनको थोड़ा ह्यूमन राइट्स, उनको थोड़ा इंसानियत का दो चार पाठ पढ़ा दे। नहीं तो ऐसा होगा कि कल गाजा है, कल और कोई और देश हो जाएगा, कल अल्जीरिया, साउथ अफ्रीका, ये जेनोसाइडल रेसिस्ट लोग रुकेंगे नहीं जब तक ना आप और हम अपनी थोड़ी सी आवाज उठाएंगे।